नमस्कार दोस्तों, भारत अपने कायाकल्प, परिवर्तन और विकास के लिए निरंतर प्रयत्नशील है। Sagarmala कार्यक्रम भारत में जलमार्ग क्षेत्र से व्यापार को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार की एक पहल है। तो अब किन शहरों को इससे लाभ होगा, तो उसे जानने के लिए इस वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहें, जहां हम आपके लिए एक बोनस लेकर आए हैं। ये भारत के प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मार्गों जैसे 7,500 किलोमीटर लंबी तटरेखा, 14,500 किलोमीटर जल मार्गों का उपयोग करके देश में बंदरगाह के विकास को बढ़ावा देने का एक कार्यक्रम है। जैसे बंदरगाह का आधुनिकीकरण, तटभूमि को मार्गों से जोड़ने के लिए परिवहन ढांचे का विकास इत्यादि। इससे व्यापार और वाणिज्य सस्ते होने की उम्मीद है। तो नीति क्या है? नए मेगा पोर्ट स्थापित करने और मौजूदा बंदरगाहों के आधुनिकीकरण के विकास के लिए भारत को 8.5 ट्रिलियन रुपए के निवेश की आवश्यकता है। इन लक्ष्यों को पूरा करने के लिए जलमार्ग और समुद्र तट की क्षमता को बढ़ाने का ये कार्यक्रम है। कार्यक्रम के तहत आधुनिकीकरण के लिए पोर्ट का विकास, port connectivity, port linked road, आर्थिक क्षेत्र का विकास जो 2015 से 2035 तक की अवधि के लिए योजनाबद्ध है। इस परियोजना में आने वाले वर्षों में सत्तर हजार करोड़ रुपए का कुल निवेश होने की संभावना है। निवेश का बड़ा हिस्सा सरकार द्वारा किया जाएगा, जबकि कुछ परियोजनाएं पीपीपी यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड में होंगी। Sagarmala परियोजना के लिए योजना के आरंभ और निगरानी के लिए एक Sagarmala संचालन समिति का गठन किया जाएगा, जो शिपिंग मंत्रालय द्वारा किया जाएगा। ये मंत्रालय व्यक्तिगत परियोजनाओं के अधीन कार्य करने के लिए विशेष उद्देश्य वाहन यानी एसपीवी के साथ भी भागीदारी करेगा। तो ये क्यों महत्वपूर्ण है? Sagarmala एक महत्वपूर्ण बुनियादी पहल इसलिए है क्योंकि इसके विकास से भारत की जीडीपी को लगभग 2% बढ़ने की आशा है। भारत तीनों ओर से समुद्र से घिरा है और इसकी 7,516 किलोमीटर लंबी तटरेखा है, जो इसे दुनिया का सातवां सबसे बड़ा देश बनाता है। इसलिए ये उम्मीद की जाती है कि भारतीय बंदरगाहों को भारत के निर्यात आयात व्यापार की मात्रा का 90% हिस्सा संभालना चाहिए। रेलवे जीडीपी में लगभग 2.9% योगदान देता है, सड़क क्षेत्र लगभग 3.14% योगदान देता है, जबकि जीडीपी में बंदरगाहों की हिस्सेदारी केवल 1% है। यह डेटा तटीय शहरों और बंदरगाहों के विकास की विशाल क्षमता को दर्शाता है।
भारत के पास लगभग 14,500 किलोमीटर का जलमार्ग है, जिसमें लगभग 5,200 किलोमीटर नदी और 4,000 किलोमीटर नहरें शामिल है, लेकिन उनका उपयोग बहुत कम हुआ है। भारत में लॉजिस्टिक लागत लगभग 18 प्रतिशत है, जो अन्य देशों की तुलना में बहुत अधिक है, जैसे चाइना और यूके। एसोचैम के एक अध्ययन में कहा गया है कि भारत की लागत अगर जीडीपी की तुलना में 14 फीसदी से 9 फीसदी तक कम हो जाती है तो भारत 50 बिलियन डॉलर बचा सकता है। कम लागत उत्पादन की कीमतों में कमी लाएगी और अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देगी। प्रस्तावित योजना पूरे भारत में 24 राज्यों और लगभग 15 नदियों और नहरों को कवर करने वाले 111 जलमार्ग को विकसित करने की है। विश्व बैंक के अनुमानों के अनुसार जल मार्ग के माध्यम से भारत के माल की आवाजाही में जीरो दशमलव पांच फीसदी की हिस्सेदारी है, वहीं सड़क मार्ग की पैंसठ फीसदी और रेल द्वारा सत्ताईस फीसदी है। तो अब इस पहल के तहत किसे फायदा होगा, ये जानने के लिए आपको StockEdge app को सब्सक्राइब करना होगा। यहाँ Premium ऑप्शन के तहत हमारे पास एक तैयार वॉच लिस्ट सेक्शन है जो कुछ थीम और स्टॉक को रेखांकित करता है, जो सरकार की नीतियों, व्यापार युद्ध, मॉनसून, क्रूड आदि जैसे विभिन्न मापदंडों से प्रभावित हो सकते हैं। यहाँ पर आप उन सभी स्कैन की जांच कर सकते हैं जो चुने हुए स्टॉक के अंतर्गत आते हैं, जैसे स्टॉक के सभी समाचार, कोई भी कॉरपोरेट घोषणा या कॉरपोरेट कार्रवाई। आप ये भी देख सकते हैं कि चुने हुए शेयरों के लिए कोई बल्क या ब्लॉक डील हुई है या नहीं। आप पूरे विषय पर एक 360 डिग्री दृष्टिकोण भी पा सकते हैं। तो अब कौन से शेयर आपके लिए सबसे अच्छा रिटर्न उत्पन्न कर सकते हैं, ये जानने के लिए हम आपको दे रहे हैं एक कूपन कोड जिसके तहत आप Premium सेक्शन को एक महीने के लिए फ्री में इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके फायदे देख सकते हैं। एक बार जब आपको इसके महत्व पर यकीन हो जाए तब आप इसकी सदस्यता का विस्तार कर सकते हैं। तो अब आप बिना इंतजार किए तुरंत कूपन कोड का उपयोग करें और उन शेयरों को जानें जो आपको StockEdge Premium सेक्शन के तहत सबसे अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। धन्यवाद।